नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सभी का फिर से दिल खोल कर स्वागत है आपके अपने एसडी परिवार में। दोस्तों एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हुए हैं एक धमाकेदार सेशन के साथ। जैसा कि अब आप सभी जानते हैं कि सुबह नौ बजे ये क्लास हमारी स्टार्ट हो जाती है और बिल्कुल करेक्ट टाइम पर आप सब लोग भी दोस्तों आ जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर एक और सेशन की जो आपके सुपर टेट और टेट एग्ज़ाम के लिए और साथ में और टीचिंग एग्ज़ाम के लिए भी जहाँ पर science का काफ़ी ज़्यादा रोल है, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो दोस्तों ये होने वाली है। तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं। क्या आज आपके लिए मैं लेकर आया हूँ। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों, देखिएगा तीनों सेक्शन का मिक्सअप रहता है इसमें और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के साथ हम यहाँ पर चल रहे हैं दोस्तों, राइट। ये आपको क्वेश्चंस बिल्कुल एग्जाम में हूबहू देखने के लिए मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या है चर्चा कर लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व गर्म करने पर भी, कौन सा तत्व गर्म करने पर भी तनु हाइड्रोक्लोरिक एसिड मतलब एच सी एल के साथ प्रतिक्रिया नहीं करता है, नहीं करता है, लेकिन सल्फ्यूरिक एसिड H two S O four के साथ प्रतिक्रिया करता है। अब इसमें से आपको ये बताना है कि ये चार एलिमेंट्स आपको दिख रहे हैं दोस्तों, इनमें से एक एलिमेंट ऐसा है जो डाइल्यूट से एच सी एल से भी रिएक्शन नहीं करेगा, लेकिन H two S O four से कर जाएगा। ठीक है, which of the following elements does not react with dilute H C L even on heating but reacts with sulphuric acid. तो आपका एच सी एल के साथ में तो रिएक्ट नहीं करेगा, लेकिन H two S O four के साथ में रिएक्ट कर जाएगा। ऐसा कौन सा दोस्तों एलिमेंट है। अब अप्रोच देखें इस क्वेश्चन की, देखिए मैग्नीशियम और सोडियम ये तो अच्छे खासे रिएक्टिव होते हैं, तो ये तो भाई कर जाएंगे, तो भाई ये तो वैसे भी रिएक्टिव ही होते हैं। बात आती है आयरन और कॉपर। देखा जाए तो दोस्तों कॉपर इसमें से ऐसा होगा जो सबसे लीस्ट रिएक्टिव है, और बेसिकली कॉपर ही एक ऐसा एलिमेंट है यहाँ पर जो आपके हाइड्रोक्लोरिक एसिड मतलब एच सी एल से रिएक्ट ना करेगा, लेकिन किससे कर जाएगा दोस्तों, H two S O four से कर जाएगा। रिएक्टिविटी का कंसेप्ट से हम इसको, इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सभी का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों इसका, copper is the right answer. क्या हो जाएगा दोस्तों, कॉपर इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। मिट्टी के पोषक तत्वों से भरपूर होता है जैसे कैल्शियम कार्बोनेट। मतलब किसी मिट्टी के अंदर क्या पाया जाता है, कैल्शियम कार्बोनेट पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है, पोटास भी पाया जाता है और चूना भी पाया जाता है। दोस्तों देख लीजिए कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें इस एक इस मिट्टी के अंदर पाई जाती है। Is rich in soil nutrients such as calcium carbonate, magnesium, potash and lime. तो ये चारों चीज़ें बेसिकली किस प्रकार की मिट्टी में पाई जाती है, ये सिंपल सा साधारण सा हमारा सवाल है। तो क्या ये जड़ौल मिट्टी एलुवियल सॉइल में पाई जाती है या काली मिट्टी ब्लैक सॉइल में पाई जाती है या लेटराइट मिट्टी लेटराइट सॉइल में पाई जाती हैं या दोस्तों शुष्क मिट्टी में पाई जाती हैं? क्लियर? तो क्वेश्चन बहुत शानदार है और आंसर भी शानदार तरीके से करना है दोस्तों सभी को। क्लियर? तो ये सारी जो फीचर्स पाई जाती हैं हमारी पाई जाती हैं दोस्तों किसमें? ब्लैक सॉइल में। बहुत बढ़िया आंसर आया है आप लोगों का। किसमें पाई जाती हैं दोस्तों? ब्लैक सॉइल में। और ब्लैक सॉइल में देखा जाए तो एनपीके का थोड़ा अभाव रहता है, यानी नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस का थोड़ा सा अभाव रहता है। और इसमें दोस्तों जो सबसे अच्छी जो आ, मानी जाती है वो कॉटन के लिए अच्छी मानी जाती है आपकी काली मिट्टी। समझ में आ गया? चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसका आंसर करेंगे तेजी से। क्वेश्चन बहुत अच्छा है दोस्तों, क्वेश्चन बहुत अच्छा है। क्या कह रहा है? निम्न में से कौन सा पूर्णतः जड़ परजीवी का एक उदाहरण है? किसका मेरे भाई? पूर्णतः जड़ परजीवी का एक उदाहरण है। Which of the following is an example of complete root parasite. अब ये कंप्लीट रूट पैरासाइट का मतलब क्या है दोस्तों समझिएगा। इसका मतलब ये है कि ये फोटोसिंथेसिस प्रोसेस द्वारा खाना ना बनाकर जो इसके आसपास यानी होस्ट, उससे ये अपने खाने की व्यवस्था करते हैं, राइट। तो इसमें जो आता है दोस्तों ये ये रेफ्लिशिया है। क्या आप जानते हैं रेफ्लिशिया के बारे में? बिल्कुल जानते हैं सर, ये लार्जेस्ट फ्लावर है। क्या है ये? ये दोस्तों वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्लावर है। तो जो रेफ्लिशिया है वो भी इसका एग्जाम्पल है, कंप्लीट रूट पैरासाइट का ये भी एग्जाम्पल है दोस्तों। और यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? ओरोबेकी इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्लियर? ओरोबेकी है। और जो फेमिलियर फ्लावर है, जो दुनिया का सबसे बड़ा फ्लावर है जैसे रेफ्लिशिया, जिसका वज़न भी दोस्तों अगर हम बात करें तो 10 से 12 किलोग्राम का होता है। और अगर इसके अंदर रिप्रोडक्शन होगा तो इसका जो इसका जो पॉलिनेशन प्रोसेस जो होगी इसमें बड़े जानवरों द्वारा होगी, जैसे कि हाथी के द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो ये इसके आसपास में कुछ अनवांटेड आपकी चीज़ें होती हैं, जैसे अनवांटेड वीड्स हो गया, ये इसके आसपास ये हो गया दोस्तों। तो ये अपने खाने के लिए टोटली इस पर डिपेंड है, इसलिए इसको क्या कहा गया है? कंप्लीट रूट पैरासाइट कहा जाता है। जैसे रेफ्लिशिया हो गया, ओरोबेकी हो गया। क्लियर? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों ये। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
ये भी अच्छा क्वेश्चन है, बताएं इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। क्या है क्वेश्चन कि एक सिंथेटिक ऑक्सिन है। अब सिंथेटिक का मतलब अगर हम जानें तो हम जानते हैं कि सर मैन मेड यानी मानव द्वारा निर्मित को हम सिंथेटिक कहते हैं। और ऑक्सिन क्या है सर? सर ऑक्सिन है प्लांट हार्मोन, एक प्लांट का ग्रोथ हार्मोन है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है जो पौधे की वृद्धि के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। और बेसिकली ये पौधे की वृद्धि को आकाश की तरफ, अ, मुड़ जाता है, जिसको प्रकाशानुवर्तन कहते हैं। लेकिन इनमें से एक सिंथेटिक ऑक्सिन भी है जो मानव ने बनाया है दोस्तों। क्या वो सी ए एम कैम है, या फिर आई बी ए है, या आई ए ए है, या फिर ट्रिपल ए है? तो ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है और ये क्वेश्चन आपको अच्छा खासा परेशान करेगा। चलिए मैं इसका आंसर बताता हूँ दोस्तों। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? आई ए ए। तो समझ लीजिएगा कि भाई जो काम ऑक्सिन के ने-, जो काम नेचुरल ऑक्सिन हार्मोन का है वही काम इसका है। क्लियर? क्या है आई ए ए? इसको बोलते हैं आइडोल थ्री, इंडोल थ्री, ठीक है। इसका पूरा नाम basically indole three acetic acid, indole three acetic acid, right दोस्तों। तो this is the example of a plant hormone auxin which made by human. Clear? I A A. चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा की जो कोशिका होती है मेरे भाई, जो सेल होती है, वो ऑल ओवर लिविंग बीइंग्स में सबसे छोटी होती है, राइट। और ऑल ओवर लिविंग बीइंग्स में सबसे बड़ी कोशिका ऑस्ट्रिच एग यानी कि शुतुरमुर्ग का अंडा होता है, राइट। तो अगर हम बात करें कि माइकोप्लाज्मा के कारण होने वाली बीमारी पता करें, तो माइकोप्लाज्मा एक प्रकार से बैक्टीरिया है, तो इससे होने वाली बीमारी भी हो सकती है। आइए पता करते हैं। Find out the disease caused by mycoplasma. तो माइकोप्लाज्मा के द्वारा होने वाली जो बीमारी है, बेसिकली क्या कह रहा है, स्मॉल लीफ ऑफ ब्रिंजल यानी बैगन का छोटा पत्ता होना, या केले के गुच्छादार seeds branched top of banana, या पीली नस वाले मोज़ेक, या अनुर्वरकता मोज़ेक। तो दोस्तों इसके कमी से जो मेनली प्लांट्स के अंदर जो बीमारी होगी वो आपके बैगन में होगी, और बैगन के पत्ते जो हैं वो क्या हो जाएंगे दोस्तों, छोटे-छोटे हो जाएंगे, जिन पर बैगन के प्रोडक्शन पर असर पड़ेगा। क्लियर? क्योंकि पत्ते छोटे होने का मतलब है कि भाई खाने पीने का सामान भी थोड़ा सा कम हो जाना। क्लियर? तो कहीं ना कहीं उन पर भी, प्रोडक्शन पर भी क्या पड़ेगा, फर्क पड़ेगा। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे आप सभी लोग। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। हाँ, ये हो गया क्वेश्चन हमारा जूम। अब बताएंगे इसका आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, रक्त के माध्यम से गुर्दे में प्रवेश करता है, यानी रक्त जो है, जो आपका ब्लड है, वो किडनी में इनमें से किसके माध्यम से क्या करता है दोस्तों, एंट्री करता है। इससे पहले कल हमने क्या जाना था मेरे भाई कि किडनी के द्वारा जो फिल्टर किया जाता है, जो फिल्टर आउट किया जाता है आपका ब्लड, वो कितना होता है पर मिनट, तो बारह सौ मिलीलीटर पर मिनट होता है, राइट। तो अब यहाँ पर वही क्वेश्चन को दूसरा रूप दे दिया है कि blood enters the kidney through, तो किसके द्वारा ब्लड किडनी के अंदर एंटर करता है, फटाफट से बताएंगे, सभी लोग अपना आंसर बताएंगे दोस्तों। क्लियर। देखिए यहाँ आंसर्स में वेरिएशन आ रहा है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, बाहा श्रेणी फलक धमनी, एक्सटर्नल इलिएक आर्टरी या वृक्क धमनी या कक्ष कक्षा धमनी या अंत है प्रकोष्ठिका धमनी। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका रीनल आर्टरी, वृक्क धमनी। देखिएगा यहाँ पर ये दोस्तों दो आपको राजमा के आकार की क्या दिखाई गई है, किडनी दिखाई हुई है। क्या दिखाई गई है दोस्तों, किडनी दिखाई गई है। और ये यहाँ पे जो देखिए, ये जो आपको दिखाई गया है, ये आपको क्या दिखाया गया है दोस्तों, ये आपको आर्टरी, ये रीनल आर्टरी ही है। क्या है ये, ये रीनल आर्टरी है और ये क्या है, अयोटा। क्लियर, क्योंकि अयोटा जो होता है मेरे भाई वो बेसिकली मतलब गहराई में होता है, रेड कलर का। तो यहाँ पर ये भाई इधर वाला पार्ट और ये क्या हो जाएगी लेफ्ट, और इधर वाले पार्ट क्या हो जाएगी, राइट हो जाएगी। तो इसलिए यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वृक्क धमनी जो है रेनल आर्टरी के अंदर से ही ब्लड जो होता है किडनी में दोस्तों क्या होता है, एंटर होता है। क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, लैक्टोस नया शब्द है बिल्कुल, लैक्टोस इंटॉलरेंस क्या है, व्हाट इज लैक्टोज इंटॉलरेंस। शायद इससे पहले ही आपने शायद ये क्वेश्चन को पढ़ा होगा दोस्तों, है ना। और ऐसे ही क्वेश्चंस की सेलेक्टेड सीरीज मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ कि ऐसा ना हो कि पहली बार इनको एग्जाम में पढ़ें तो भाई SD Campus पर पहली बार पढ़ेंगे, है ना। तो क्या है क्वेश्चन को देखिएगा, बढ़िया क्वेश्चन है कि लैक्टोज इंटर इंटॉलरेंस क्या है, व्हाट इज लैक्टोज इंटॉलरेंस। अब यहाँ देखिएगा, यहाँ इस फिगर से देखने के बाद आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल में हो क्या रहा है। इन Intestinal gas, bloated stomach, nausea and vomiting, मतलब कि उल्टियाँ हो जाना, है ना, स्टोमक पेन, पेट में दर्द होना, या फिर डायरिया मतलब मोशन हो जाना, या फिर स्टोमक गर्गलिंग, पेट में गुड़ इस तरीके से होना, राइट। तो ये जो समस्या होती है दोस्तों, देखिए लैक्टेज एंजाइम के प्रॉपर वर्क ना करने से, यानी दूध का पाचन ना होने से, मतलब कि जो मिल्क है आपका ग्लूकोज गैलेक्टोज में ना टूटने से, किसके अभाव से, लैक्टोज के अभाव से। तो ऐसी स्थिति जहां छोटी अंतड़ियों दूध उत्पादों में मज-, मौजूद चीनी को तोड़ नहीं पाती, चीनी को तोड़ नहीं पाती, ऐसी ही कंडीशन को दोस्तों हम क्या बोलते हैं, लैक्टोज इंटॉलरेंस बोलते हैं। बताइए कोई डाउट, समझ में आया दोस्तों? और ऑप्शन पे देख लेते हैं। ग्लूटन के प्रति विपरीत प्रतिक्रिया, या फिर ऐसी स्थिति जहां फ्रक्टोज रक्त में पूरी तरीके से, पूरी तरी तरह से सोख नहीं लिया जाता है, या ऐसी स्थिति जहां छोटी अंतड़ियां ग्लूटन को तोड़ नहीं पाती हैं। तो दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए हो जाएगा। और इसके बाद ये सारी समस्या होती है, उल्टी होना, मोशन होना, पेट में दर्द होना, पेट में ऐंठन हो जाना, ये समस्या पैदा होनी स्टार्ट हो जाती है, जिस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, लैक्टोज इंटॉलरेंस बोलते हैं। I hope कि बिल्कुल क्लियर हो गया होगा दोस्तों। क्लियर? चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाँ, आसान सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट, कि आपको बताना है कमी से, यहाँ आपको बताना है कि क्या आएगा कि कमी से क्वाशियोरकर नामक विकार उत्पन्न होता है। तो क्वाशियोरकर का जैसे ही हम नाम सुनते हैं तुरंत हमारे दिमाग में आ जाता है दोस्तों क्या, प्रोटीन। बिल्कुल सभी का सही आंसर है, यहाँ तो कोई संदेह ही नहीं है। क्या आ जाता है, प्रोटीन आ जाता है, ठीक है। प्रोटीन के साथ साथ एक और बीमारी होती है प्रोटीन की कमी से, बेसिकली मैरास्मस। तो अगर हम बात करें दोस्तों, दोनों में कुछ अंतर भी होता है, ठीक है। सबसे पहले ये देखिएगा बेचारे कैसे दिख रहे हैं, ये क्वाशियोरकर के सिम्टम्स हैं दोस्तों, पेट बिल्कुल फूला फूला सा है, ठीक है, क्लियर। तो बिल्कुल ब्राउन जैसे हेयर हो जाते हैं, बिल्कुल डार्क काली स्किन पड़ जाती है, अंडर वेट, वेट बहुत कम हो जाता है दोस्तों, टांगें सूज जाती हैं, ठीक है, खून की कमी हो जाती है। ये सारे क्या है, ये सिम्टम्स हैं सारे के सारे, क्लियर। और कहीं मतलब पागलों जैसी एबनॉर्मल वाली कंडीशन आ जाती है किसी भी बच्चे के अंदर। ये क्या है, सारे के सारे आपके क्वाशियोरकर के हैं, क्लियर। तो इसके कारण प्रोटीन की ज़्यादा मात्रा भी लेना, लेकिन मैरास्मस प्रोटीन की कमी से बेसिकली होता है। समझ में आ गई बात? चलो, तो क्वाशियोरकर और मैरास्मस प्रोटीन के रिगार्डिंग ये दोनों चीज़ें आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। चलो अब है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन।
देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन का क्या कह रहा है भाई। मांसपेशियों को, मांसपेशियों के निर्माण और बढ़ने तथा एंटीबॉडी बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक है? ये भी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। कह रहा है कि मांसपेशियों के निर्माण के लिए, तुरंत दिमाग में आया अच्छा, और बढ़ने तथा एंटीबॉडी बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक है? Which of the following is essential for building and growing muscles. तो भाई बिल्डिंग और ग्रोइंग मसल्स आते ही आपका दिमाग बिल्कुल मेंटोस की तरह जल गया होगा, अरे ये तो प्रोटीन की बात कर रहा है। बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने दोस्तों, किसकी बात कर रहा है? प्रोटीन की बात कर रहा है मेरे भाई। किसकी बात कर रहा है? प्रोटीन की बात कर रहा है। समझ में बात आ गई? क्योंकि प्रोटीन जितने भी जिम लवर होते हैं वो उनका सारा का सारा फोकस बेसिकली किस पर रहता है? प्रोटीन पर रहता है। किस पर रहता है दोस्तों? प्रोटीन पर रहता है। और प्रोटीन को बॉडी बिल्डिंग मटेरियल इसलिए कहा जाता है। जितने भी बॉडी शॉडी बनाने वाले होते हैं वो प्रोटीन का सेवन अधिक करते हैं। क्लियर? चलो, और प्रोटीन की अगर हम बात करें दोस्तों वेज में तो सोयाबीन और ग्राउंड नट्स में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। और इंडिया के अंदर पल्सेस यानी कि दालें भी अच्छा स्रोत होती हैं दोस्तों किसका? प्रोटीन का। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्या है भाई? दबाव का एसआई यूनिट। आसान सा क्वेश्चन है, आपसे एसआई यूनिट पूछना चाह रहा है दोस्तों प्रेशर की, है ना। ये केल्विन की स्पेलिंग को थोड़ा सा हम ठीक कर देते हैं, ये बताएँ तो प्रेशर होता क्या है sir? Sir pressure is equal to force upon area, है ना। यानी कि न्यूटन फोर्स की हो जाएगी न्यूटन मीटर पर स्क्वायर, और इसको सही लिखने का तरीका ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। तो newton metre square is the unit of pressure. अब आप बोलोगे सर यहाँ तो है नहीं, लेकिन साथ में हम ये भी जानते हैं कि एक न्यूटन मीटर स्क्वायर बराबर एक पास्कल के होता है। किसके होता है? रास्कल नहीं मेरे भाई, पास्कल के बराबर होता है। तो आपने जैसा आंसर दिया बिल्कुल सही है। क्या हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर? पास्कल हो जाएगा। ठीक है, मीटर की बात करें तो ये तो हमारी दोस्तों फंडामेंटल यूनिट है ही, राइट। केल्विन की बात करें तो ये भी हमारे फंडामेंटल यूनिट का ही पार्ट है, जो कि किसकी है? ये टेम्परेचर की है, तापमान की इकाई है, ठीक है, भौतिक इकाई है, राइट। वही न्यूटन की बात करें तो न्यूटन तो ड्राइव्ड यूनिट है किसकी? फोर्स की। किसकी है? फोर्स की है, बल की है। तो बल की ड्राइव्ड यूनिट यानी जो फिजिकल जो आपकी फंडामेंटल यूनिट से हेल्प से ड्राइव हुई है उनको ड्राइव्ड यूनिट बोल देते हैं। क्लियर? क्योंकि ये न्यूटन किसकी है? फोर्स की है, और फोर्स क्या होता है? Mass into acceleration. Clear दोस्तों? चले आगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा ठोस है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है भाई, आपको इन चारों में से सॉलिड को चुनना है, बात खत्म हो जाती है वहीं पर। तो निम्न में से कौन सा ठोस है ये आपको बताना है। Which of the following is a solid? Chloroform है, आयोडोफॉर्म है, इथाइल एल्कोहल है या ईथर है? तो अगर हम ठोस की बात करें दोस्तों तो ठोस हो जाएगा हमारा आयोडोफॉर्म। क्या हो जाएगा मेरे भाई ठोस? आयोडोफॉर्म हो जाएगा। ये क्लोरोफॉर्म वही है जिसे आप थोड़ा सा मूवीज़ में देखते हो ना, अरे क्लोरोफॉर्म सुंघा दो तो वो अनकॉन्शियस की स्थिति में चला जाएगा, तो वो तो लिक्विड होता ही होता है। बाकी ये दोनों भी क्या होते हैं, लिक्विड्स होते हैं, जबकि आयोडोफॉर्म क्या होता है, आपका सॉलिड होता है। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित प्रकार के किस विद्युत चुम्बकीय विद्युत चुम्बकीय विकिरण में सबसे लंबे तरंग दैर्ध्य होते हैं? आपसे लॉन्गेस्ट वेवलेंथ पूछना चाह रहा है मेरे भाई कि इनमें से सबसे लंबी जो तरंग दैर्ध्यता है वो किसकी है, और सारे के सारे क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, विद्युत चुम्बकीय विकिरण है। तो सबसे लंबी वेवलेंथ वाला विद्युत चुम्बकीय विकिरण कौन सा है ये आपको बताना है, राइट। आसान सा क्वेश्चन है और उतना ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। फटाफट से आंसर करेंगे सभी लोग और साथ में सेशन को दोस्तों शेयर भी करेंगे। सभी लोग सेशन को क्या करेंगे, ओके। चलो तो बताएं दोस्तों, अल्ट्रावायलेट रेज होगा या अवरक्त तरंग यानी इंफ्रारेड वेव्स होगा या रेडियो वेव्स होगा या गामा रेज होगा। चलो तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, रेडियो तरंगें यानी कि रेडियो वेव्स। क्या हो जाएगा मेरे भाई सही आंसर इस क्वेश्चन का, रेडियो तरंगें या रेडियो वेव्स। ओके चलो तो अब यहाँ से एक और दिमाग में आ रहा होगा कि सर बाकियों का सीक्वेंस क्या रहेगा, है ना। तो बाकियों के सीक्वेंस की अगर हम बात करें तो ये थोड़ा सा चीज़ें बदल गई हैं दोस्तों, ठीक है। तो अगर हम इनके बढ़ते हुए क्रम में रखें तो पहले पे आ जाएगा दोस्तों आपका ये, और दूसरे पे आ जाएगा आपका ये, और तीसरे पे आ जाएगा ये, और चौथे पे आ जाएगा ये। यहाँ पर कुछ नंबर बदल लेते हैं A B C D, clear. लेकिन कोई बात नहीं, अगर हम इनके लॉन्गेस्ट वेवलेंथ के बढ़ते हुए क्रम में बात करें दोस्तों तो सबसे पहले आ जाएगा गामा रेज, फिर आ जाएगा आपका इंफ्रारेड रेज, फिर अल्ट्रावायलेट रेज, और फिर फाइनली सबसे लंबी जो वेवलेंथ है वो किसकी है, वो रेडियो वेव्स की है, जो कि चौथे नंबर पर आ जाएंगी। तो क्वेश्चन को हर तरीके से हमने क्या कर लिया मेरे भाई, क्लियर कर लिया, राइट। ओके चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा भाई, सेशन को सभी लोग शेयर करेंगे, है ना, सेशन को शेयर करेंगे। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक नाइट्रोजन उर्वरक नहीं है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, नाइट्रोजन फर्टिलाइजर कौन सा नहीं है मेरे भाई, ये आपको बताना है कि इनमें से नाइट्रोजन फर्टिलाइजर कौन सा नहीं है। पहला है ammonium sulphate, calcium cyanamide, super phosphate of lime और यूरिया। मतलब कि भाई नाइट्रोजीनियस फर्टिलाइजर। देखिए एमोनिया सल्फेट का अगर हम बात फॉर्मूले की बात करें, एन एच फोर और सल्फेट है तो एस ओ फोर हो जाएगा और यहाँ टू, ये हो गया आपका एमोनियम सल्फेट। तो मेरे भाई यहाँ तो साफ-साफ नाइट्रोजन है तो ये तो नहीं हो सकता। वही अगर हम बात करें कैल्शियम साइनाइड की, तो कैल्शियम साइनाइड क्या हो जाएगा मेरे भाई, सी ए सी ए टू नहीं सी ए सी एन टू, क्या हो जाएगा मेरे भाई, C A C N two. Clear. ये क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका कैल्शियम साइनाइड। तो यहाँ पर भी क्या आ रहा है, एन आ रहा है, तो इसका मतलब सर ए नहीं होगा, बी नहीं होगा, और बचा यूरिया। यूरिया के अंदर तो सर सी भी होता है, एच भी होता है, एन भी होता है और ओ भी होता है, क्योंकि इसका फॉर्मूला क्या होता है, C H four N two O, तो यहाँ भी एन आ गया। अब बचता क्या है आपका, सुपर फॉस्फेट ऑफ लाइम। क्या बचता है मेरे भाई आपका, सुपर फॉस्फेट ऑफ लाइम। और अगर इसकी बात करें दोस्तों तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C A P, C A P H two नहीं C A H two P O four का whole twice, C A H two P O four का होल ट्वाइस। अब मुझे यहाँ पर बता दीजिएगा दोस्तों कि यहाँ पर एन कहाँ है, तो यहाँ पर एन की जगह क्या है मेरे भाई, एन की जगह क्या है, एन की जगह है फॉस्फोरस। क्या है, फॉस्फोरस, फॉस्फोरस। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये नाइट्रोजन की जगह किसका फर्टिलाइजर है, फॉस्फोरस का फर्टिलाइजर है मेरे भाई। किसका खाद है, किसका फर्टिलाइजर है ये, फॉस्फोरस का फर्टिलाइजर है। किसका है भाई, फॉस्फोरस का फर्टिलाइजर है। समझ में बात आ गई आपके, क्लियर। एक बार फिर से इसमें भी N H four, N H four का ट्वाइस एस ओ फोर, ठीक है, C A C N two और इसका C A H two P O four का होल ट्वाइस और C H four N two O, ये आपका यूरिया हो ही जाएगा। तो सही आंसर क्या हो गया दोस्तों इसका, C is the right answer of this question. चलो हाँ, क्वेश्चन नंबर 14, नमक को बर्फ, बर्फ के साथ मिलाने से हिमांक पर कमेंट करनी है मेरे भाई, क्या होगा? जब आप नमक को बर्फ के साथ मिलाएंगे तो क्या होगा? और उसके फ्रीजिंग पॉइंट पर बात करनी है कि freezing point on mixing salt with ice क्या होगा, क्या होगा मेरे भाई, ये आपको बताना है। तो वो घटेगा या वृद्धि होगी या अप्रभावित रहेगा या पहले घटेगा फिर वृद्धि होगी, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर ये हमें बताना, राइट। चलो, तो अगर हम बात करें कि भाई साल्ट मिक्स करने पर आइस के साथ, तो उसका जो फ्रीजिंग पॉइंट होगा वो ऑब्वियस सी बात है वो क्या हो जाएगा दोस्तों, घट जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर क्या है, साल्ट कंटेंट बढ़ जाएगा, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। अब देखिए क्या लग रहा है, बिल्कुल है ना सुंदर सा एक फोटो। चलो समझते हैं इसको। पौधों के किस हिस्से में हल्दी प्राप्त की जा सकती है जो आमतौर पर रंग और एंटीसेप्टिक के रूप में इस्तेमाल की जाती है? तो ये तो हम सभी जानते हैं मेरे भाई कि जो, अ, हल्दी है वो एंटीसेप्टिक के तौर पर एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं, इसलिए कि कहते हैं कि चोट लग जाए तो दूध में हल्दी को उबाल कर पी लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों वो एंटीसेप्टिक की वर्क की तरह वर्क करती है। क्लियर? तो कहाँ से पाई जाती है वो हमको, क्या हमें वो जड़ से पाई जाती है या स्टेम से या फल से या, अ, फ्लावर से, राइट। तो ये अगर हम देखें तो ये कहाँ से मिल रही है दोस्तों हमको, तने से। कहाँ से मिल रही है? तने से, यानी कि स्टेम से। क्लियर? चलो कहाँ गया हमारा, हाँ तो टर्मरिक हमको कहाँ से मिलती है, स्टेम से। टर्मरिक के साथ साथ हमारा जिंजर भी होता है, ये भी स्टेम से मिलती है। और रूट की बात करें तो दोस्तों रूट में तो आपका कैरेट हो गया, आपका रेडिश हो गया, कैरेट रेडिश है ना, मतलब कि मूली और गाजर, कैरेट और रेडिश। समझ में बात आई आपके दोस्तों, क्लियर? और फल फ्रूट्स वाले भी आपकी कुछ होती हैं और कुछ आपके, आ, मतलब फ्लावर वाले भी होते हैं, पार्ट खाने वाले। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 क्या कहना चाह रहा है भाई? वह तत्व जो रक्त में नहीं पाया जाता है वो बताना है। बहुत शानदार क्वेश्चन है भाई। A substance that is not found in the blood, जो ब्लड के अंदर नहीं पाया जाता है ऐसा तत्व आपको बताना है दोस्तों, जबकि ऑप्शन में आपको दिया हुआ है आयरन, कॉपर, क्रोमियम और फाइनली मैग्नीशियम। तो अगर हम ध्यान से देखेंगे तो सर ब्लड में, हमारे ब्लड में डेफिनेटली आयरन तो होगा ही होगा, क्योंकि ये तो हीमोग्लोबिन का पार्ट है। कॉपर भी होता ही है मेरे भाई, लेकिन मैग्नीशियम भी रहेगा, लेकिन क्रोमियम हमारे ब्लड में किसी भी तरीके से नहीं पाया जाता है। So the correct answer of this question is C.
क्लियर दोस्तों? भाई आयरन तो खैर होगा ही होगा, कॉपर भी होगा, मैग्नीशियम भी होगा, लेकिन क्रोमियम नहीं पाया जाता है। चलो चलते हैं। और एक क्वेश्चन और दोस्तों, यही कॉपर की मात्रा ना अधिक हो जाती है, कॉपर की मात्रा अधिक हो जाती है किसमें? ऑक्टोपस में, ऑक्टोपस में, जिसके कारण जो उसके जो रक्त रहता है वो कैसा रहता है, उसके रक्त का जो रंग है वो ब्लू रहता है, नीला रहता है। ये भी क्वेश्चन आता है, राइट। चलो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी प्राय दुग्ध द्वारा फैलती है? किसके द्वारा फैलती है मेरे भाई? दूध के द्वारा। इनमें से कौन सी बीमारी फैलती है ये हमें बताना है। Which of the following disease is usually spread through the milk, बताएं तो भाई कौन सी बीमारी दूध के द्वारा फैलेगी ये आपको बताना है भाई, फटाफट से बताएं। ट्यूबरक्लोसिस है, जॉन्डिस है, डिप्थीरिया है और कॉलेरा है। हालांकि अगर हम बात करें दोस्तों तो ट्यूबरक्लोसिस, डिप्थीरिया और कॉलेरा यानी कि हैजा, ये तीनों बेसिकली बैक्टीरिया जीवाणु से होने वाले रोग हैं और इसको ट्रिक के साथ हम याद भी कर चुके हैं। लेकिन यहाँ पर अगर दूध से फैलने वाली बीमारी की बात आती है तो वो होता जाएगा आपका ट्यूबरक्लोसिस, और जिसको अगर हम नाम लें तो इसका जो बैक्टीरिया होता है उसे हम बोलते हैं माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। अब दोस्तों हाँ बिल्कुल सही आंसर है। अब इसको इसमें होता क्या है कि ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये हमारी एल्वियोली में लंग्स इफेक्टेड होता है और साथ में कुछ और पार्ट्स भी इफेक्टेड हो जाते हैं, क्योंकि बैक्टीरिया हमारे एल्वियोली में बैठकर उसको खाने लगते हैं, जिससे खून निकलने की स्थिति पैदा हो जाती है, जिसके कारण खांसते समय हाथ में भी खून आ जाता है टीबी के मरीज में, ठीक है। लेकिन इस भारत सरकार पर बहुत, भारत सरकार ने बहुत सारी स्कीम चलाई हुई है कि इस ट्यूबरक्लोसिस को हम जल्द से जल्द ख़त्म कर दें और 2030 तक ये उम्मीद है कि ये देश से उड़ उड़नछू हो जाएगा। क्लियर? चलो अब चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जी सर, हाँ, अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। पूरी हिंट दे रखी है मैंने आपको इस क्वेश्चन के आंसर में, पूरी हिंट आपको दी हुई है मैंने। आ, मेरे भाई इस क्वेश्चन में क्या है क्वेश्चन कि इनमें से कौन उड़ सकता है, इनमें से कौन उड़ सकता है, which of these can fly, ठीक है। पहला है ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग, मतलब पहला तो हॉर्नबिल है, ऑस्ट्रिच है, ई एम यू है, पेंगुइन है। इनमें से जो इसकी फिगर है वही उड़ सकता है। और ये किसकी फिगर है मेरे भाई? देखिए ऑस्ट्रिच की गर्दन तो बड़ी लंबी सी होती है, बिल्कुल सांप की तरह, है ना, जिसका अंडा सबसे बड़ी कोशिका कहा जाता है। तो सर ऑस्ट्रिच तो होगा नहीं, ये बहुत तेज़ी से भागता है। ई एम यू भी बहुत तेज़ी से भागने वाले बर्ड हैं, पेंगुइन भी दोस्तों भागने वाली चलने वाली ही बर्ड है, लेकिन जो हॉर्नबिल है वो क्या है, उड़ने वाली पक्षी है। और यहाँ पे ये जो बना हुआ है ये क्या है, ये हॉर्नबिल ही है।
राइट। ये क्या है मेरे भाई, हॉर्नबिल का ही आ, ये इमेज है। ये क्या है, एक प्रकार से हॉर्नबिल ही है। क्लियर। तो देखिए दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन था और बहुत आसान भी। क्या था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था और बहुत आसान भी है, राइट। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बिजली के बल्ब का फिलामेंट का बना होता है? बच्चों वाला क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है। The filament of an electric bulb, the filament of an electric bulb is made of. तो जो फिलामेंट है इलेक्ट्रिक बल्ब का वो किसका बना होता है? कॉपर का बना होता है, एल्यूमिनियम का बना होता है, टंगस्टन का बना होता है या एलॉय का बना होता है? फटाफट से बताएं। तो आप बोलोगे सर डब्लू का बना होता है, मतलब कि टंगस्टन का बना होता है। और टंगस्टन का इसलिए बना होता है कि जो इसका मेल्टिंग पॉइंट है, क्या है इसका, जो गलनांक बिंदु है, जो मेल्टिंग पॉइंट है, काफ़ी हाई है इसका melting point. Melting point, melting point कितना है? लगभग 3500 डिग्री सेंटीग्रेड है दोस्तों। क्लियर। चलो तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 19, बहुत सिंपल सा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 20। तो क्वेश्चन नंबर 20 भी आसान ही है, बहुत उत्साह के साथ आपको इसका आंसर करना है और साथ ही दोस्तों सेशन को शेयर भी करना है, सभी लोगों को सेशन को क्या करना है, शेयर भी करना है, राइट। चलो तो रक्त कैंसर को कहा जाता है, ब्लड कैंसर इज कॉल्ड. भाई ब्लड कैंसर तो होता ही होता है, है ना। तो बताएं क्या कहा जाता है? क्या उसे रेबीज नामक बीमारी कहते हैं? नहीं सर। हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं? नहीं सर। ल्यूकेमिया कहते हैं? हाँ सर। क्या बोलते हैं इसको? ल्यूकेमिया। तो ल्यूकेमिया को ब्लड कैंसर बोलते हैं और कैंसर का मतलब है basically uncontrolled cell division, right दोस्तों। वही हम हाइपरमेट्रोपिया की बात करें तो ये आइज से संबंधित बीमारी है और इसमें दोस्तों दूर का देखिए, एक होता है दूर का, एक होता है पास का। तो बड़ी स्पेलिंग है तो बड़ा ही देख पाएगी, दूर का दिख जाता है, पास का नहीं दिखता है इस बीमारी में। समझ में आ गया। रेबीज़ की बात करें तो ये रेबीज़ वायरस है दोस्तों, जिसके कारण ये बीमारी होती है और इस वायरस से ही ज़ॉम्बीज़ बन जाते हैं। <laughs> क्या बन जाते हैं? ज़ॉम्बीज़ बन जाते हैं मेरे भाई। क्लियर। तो रेबीज़ क्या है? पागल कुत्ते से, पागल जानवरों के काटने से ये रेबीज़ वायरस के द्वारा रेबीज़ बीमारी उत्पन्न होती है। तो वायरस से होने वाली बीमारी है ये। क्लियर, ठीक है, कोई दिक्कत दोस्तों? और हाइपरमेट्रोपिया की करेक्शन की बात करें तो इसका जो करेक्शन है वो कॉन्वेक्स लेंस द्वारा होता है। कॉन्वेक्स लेंस के चश्मे लगाने से हाइपरमेट्रोपिया बीमारी को, जो आंख की बीमारी है, उसको हम बिल्कुल दूर कर सकते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। क्या कह रहा है ट्वेंटी वन? जब जल जमता है तो इसके घनत्व पर कमेंट करनी है। और यहाँ स्टूडेंट्स गलती करते हैं, पता नहीं कौन सा पहाड़ वाला मैंने क्वेश्चन पूछ लिया, इतनी गलती स्टूडेंट्स कर देते हैं दोस्तों इसमें। अरे सीधी सी बात है यार, जब वाटर फ्रीज होगा तो वो आइस बनेगा और आइस की डेंसिटी कैसी हो, होगी सर? लेस होगी। डेंसिटी कैसी होगी? लेस होगी। भाई आइस की डेंसिटी पानी की डेंसिटी से कम होती है, ऐसा ही है ना, तभी तो वो तैरता है। तो पानी की डेंसिटी क्या हो जाती है? ज़्यादा हो जाती है। तो यहाँ क्या हो जाएगा सर? डिक्रीज हो जाएगा कि जब वाटर जमेगा तो उसकी डेंसिटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, तभी तो वो तैरती है बर्फ़ पानी पर। समझ में बात आई? एल्कोहल में डूब जाती है। क्लियर? क्यों? क्योंकि एल्कोहल से ज़्यादा डेंस है बर्फ़, लेकिन पानी से कम डेंस है बर्फ़। डेंस का मतलब डेंसिटी, और डेंसिटी का मतलब होता है मेरे भाई ratio of mass upon volume. क्या होता है? मास अपॉन वॉल्यूम का रेशो होता है। मास अपॉन वॉल्यूम का क्या होता है? रेशो होता है। क्लियर? अरे बोलो हाँ या ना। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। क्या कह रहा है कि भोजन को चबाने वाले दांत कौन से मेरे भाई? चबाने वाले दांत कौन से प्रकार के होते हैं? What are the types of teeth used to chew food? तो खाने को चबाने वाले जो दांत होते हैं वो बेसिकली दोस्तों कौन से प्रकार के होते हैं ये हमें बताना है, राइट। तो मोलर हो जाएगा, इंसीजर हो जाएगा, कैनाइन हो जाएगा, मिल्क टीथ हो जाएगा। तो आप बोलोगे सर दूध के दांत को तो वैसे ही हटा दो, चबाने वाला है, बच्चों के खेल, बच्चों का कोई काम नहीं है खेल का, ठीक है। और देखिए यहाँ पर ये दिखाया गया है आपको, ये पीछे वाले जो तीन और दाढ़ होती हैं हमारी, इन्हीं को हम मोलर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मोलर चवर्णक बोलते हैं, ठीक है। और, और दोस्तों इनसे पहले की अगर हम थोड़ी सी बात करें तो वो हमारे प्री मोलर्स हो जाते हैं, उससे पहले और आए तो वो कैनाइन और सबसे पहले इंसीजर रहते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे च्यू फूड की अगर बात है तो चवर्णक का काम होता है, मोलर का काम होता है, राइट। और जो आपके देखो, जो आपके ये इंसीजर होते हैं ना, इंसीजर का काम होता है कट करना, कट, कटिंग द फूड, ठीक है। किसी चीज़ को जब आलू के पराठे का रोल बना के उसको खाते हैं तो आगे वाले दांतों से काटते हैं। वही जो साइड वाले दांत होते हैं ना, ये जो आपके कैनाइन होते हैं, रदनक बोलते हैं इनको, ये फाड़ते हैं। अगर कुछ चिप्स का पैकेट फाड़ना हो ना, ऐसे ऐसे करके फाड़ेंगे तो किसका काम रहता है वो? कैनाइन का, ठीक है। तो इसका काम बेसिकली क्या रहता है दोस्तों? टीयरिंग का रहता है, टीयरिंग द फूड. क्लियर? चलो Next question, question number 23, निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की गति सबसे तेज होती है? बहुत शानदार, बहुत आसान क्वेश्चन है, क्योंकि दोस्तों हम इसको एक बार पहले भी कर चुके हैं। तो साउंड जो है उसकी स्पीड सबसे ज़्यादा जो तेज़ी से रहेगी वो रहेगी सॉलिड्स में। किसमें दोस्तों? सॉलिड में। फिर उसके बाद लिक्विड तो हमेशा बीच में रहता है, चाहे किसी के लिए भी हो, बदलता तो सिर्फ सॉलिड और गैस है। तो सॉलिड की अगर हम बात करें दोस्तों तो निर्वात, आयरन, पानी, वायु क्या हो जाएगा? वैक्यूम है, आयरन है, वाटर है, एयर है। तो दोस्तों देखिए सॉलिड यहाँ पर एक ही है ना, तो सीधी सी बात है स्पीड ऑफ साउंड सबसे ज़्यादा किस में होगी? आयरन में होगी, राइट। और अगर हम बात करें दोस्तों किसी पर्टिकुलर मीडियम का टेम्परेचर राइज कर दें तो वेलोसिटी भी उस पर्टिकुलर साउंड की क्या हो जाती है दोस्तों, इंक्रीज हो जाती है, जबकि वेलोसिटी ऑफ साउंड प्रेशर पर डिपेंड नहीं करती है। ये दो क्वेश्चन और आपको याद रखने हैं। क्लियर? से यस और नो, क्लियर है ना? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, मलेरिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? Which organ is affected by malaria? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है मेरे भाई। तो बता दें मलेरिया से, जो कि एक फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो से होने वाला रोग है, या इसको प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी भी कहते हैं दोस्तों, तो इनमें से सबसे अंग जो प्रभावित होता है वो कौन सा है? वो है प्लीहा, जिसे दोस्तों र-, अ, क-, मतलब कब्र भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रक्त की कब्र या कब्रिस्तान भी कहा जाता है दोस्तों इसको, और साथ में इसको ब्लड बैंक भी कहा जाता है, क्योंकि रक्त का खात्मा यहीं होता है, ठीक है। लेकिन सबसे ज़्यादा प्रभावित मलेरिया में यही होता है, स्प्लीन ही। क्लियर है? चलो, लंग्स भी प्रभावित होने की कई बीमारियां हैं, आपका निमोनिया है, आपका टीबी है दोस्तों, डिप्थीरिया भी है। डिप्थीरिया में तो वैसे बेसिकली गला होता है, ठीक है, लंग्स और वो ज़्यादा है। क्लियर? चलो लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का ये हमारे दोस्तों, फिर कल आपसे फिर मुलाकात होगी सुबह 9 बजे शार्प, है ना। लेकिन उससे पहले ये एक सवाल कर लेते हैं। मैक्सिमम वेट, सेशन को शेयर नहीं कर रहे हो आप दोस्त, सेशन को शेयर करें, यही तो हमारे लिए मोटिवेशन होता है, राइट। तो maximum weight of our body is made up of, हमारे शरीर का अधिकतम जो भार होता है वो बना होता है हड्डियों के कारण, बॉडी ऑर्गन्स के कारण, स्किन मसल्स के कारण, या फिर दोस्तों, या फिर स्किन, मसल्स एंड ऑर्गन के कारण, या फिर वाटर के कारण, जल के कारण। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, और ये क्वेश्चन आपको मिलता है होमवर्क में, और इसी क्वेश्चन के साथ हम शुरुआत करेंगे दोस्तों कल सुबह वाली नौ वाली क्लास में। और अब से हमने एक स्कीम चालू कर दी है, एक क्वेश्चन आपको, आप या तो कमेंट कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करेंगे या मेरे भाई कल मुझे इसका आंसर आप लोग सभी बताएंगे। एक बार थम्स अप करके बताएं, सभी रेडी है ना? हाँ बिल्कुल, अरे अभी नहीं, कल इसका आंसर करना है, कमेंट बॉक्स में आपको अभी करना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा दोस्तों, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। क्यों कह रहा हूँ मैं, कन्फ्यूजन क्वेश्चन है, है ना, कन्फ्यूजन क्वेश्चन है। आपको लग रहा होगा यार ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, इसलिए दोस्तों आपके लिए होमवर्क में क्वेश्चन दिया हुआ है। सभी के देखिए सभी का गलत है, है ना, तो सही क्वेश्चन का आंसर आपको दोस्तों कल करना है। तो ठीक है दोस्तों, आज के सेशन को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं कल सुबह नौ बजे एक बार फिर से पूरी एनर्जी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Okay bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।